इंदौर हमेशा कई अनुशाशनों के लिए जाना जाता है लेकिन कुछ समय पहले बुज़ुर्गों पर अत्याचार पर इंदौर कलंकित हो गया था आज भी कुछ अलग मामला सामने आया है इस बार कलंकित करने का काम किया है इंदौर की पुलिस ने जानकारी के अनुसार मामला परदेशी पुरा थाने का बताया जा रहा है जहां दो पुलिस जवान एक व्यक्ति की जम कर पिटाई करते हुए दिख रहे हैं जानकारी के अनुसार प्रजेसी पूरा ठाने के दो जवानों पर मास्क ना लगाने वाले ओटो चालत क्रिश्नकान कुंद्री से मारफीट का आरोफ है क्रिश्नकान का आरोफ है कि पुलिस जवानों ने मास्क नाक के नीचे होने पर भी ठाने ले जाने के लिए जित की माफी मांगने के बाद भी दोनों जवान वहां नहीं माने और जमीन पर घसीट घसीट कर मारा पंसी प्रेस की चाल के पास शिरोज गांदी नगर में सुबह साड़े 11 बजे का ये मामला बताया जा रहा है बहरम पुलिस जवानों ने इस बार तो हद ही कर दी व्यक्ति के साथ बच्चा रोते बिलक को इन दो जवानों के आगे गिड़ गड़ा रहा था लेकिन उन्हें कोई भी दाया नहीं आई फिलाल एस पी ने दोनों पुलिस कर्मियों को एस पी ओफिस अटैज कर दिया है वहीं सी एस पी निहित उपाध्या को मामले की जात सोपी गई है